राधे राधे, हरे कृष्णा, आप सबका Krishnadasi krishnadarshan में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों में दीपदान का बहुत महत्व माना जाता है। अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों में कहाँ कहाँ दीपदान किया जाए तो हमें अमोघ फल की प्राप्ति होगी, पुण्य फल की प्राप्ति होगी, हमारे जीवन की सभी दुख दरिद्रता का नाश होगा। तो चलिए आज हम यहाँ पे देखते हैं, आज परमा एकादशी है और आज से ही अधिक मास के आखिरी के पाँच दिन शेष रह गए हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि दीपदान कहाँ कहाँ किया जाए जिससे हमारे जीवन की दुख दरिद्रता, शोक संताप सभी का नाश हो जाए, हमारे जीवन में मंगल ही मंगल हो और सदा लक्ष्मी हमारे जीवन में विराजमान रहे। माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु की असीम कृपा प्राप्त हो। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले तो अपने घर के मंदिर में हमें पाँच, सात या ग्यारह दीपदान करना चाहिए और ये दीपदान अगर संभव हो तो गाय के घी से प्रज्वलित करें, भगवान की आरती करें, तुलसी दल अर्पित करें, भोग चढ़ाएं, भोग में पीले रंग की वस्तु चढ़ाएं, पीले रंग की मिठाई, पीले रंग का फल भगवान विष्णु को अवश्य चढ़ाएं। अधिक मास में शिव भगवान की पूजा करना विशेष लाभकारी होती है। शिव मंदिर में दीपदान करें। ये दीपदान आप साय के समय करें। तालाब, कुआं, बावड़ी जहाँ पानी की व्यवस्था होती है वहाँ पे दीपदान करें। तुलसी माता के समक्ष ग्यारह इक्कीस आप दीपक जलाएं। फूल, कुमकुम ये सब चढ़ा के आप अच्छे से पूजन करें। इस तरह से आप तुलसी माता की विधि विधान से आरती करें, परिक्रमा करें, लड्डू गोपाल की परिक्रमा करें। ये दीपदान अधिक मास के आखिरी के पाँच दिनों में आप पाँचों दिन नियम से करें तो पुण्य फल की प्राप्ति होती है और घर की दुख दरिद्रता का नाश होता है। घोर से घोर भी दरिद्रता अगर रहेगी तो वो भी खत्म हो जाएगी। अगर अधिक मास के पाँच दिनों में आप ये दीपदान लगातार करते हैं तो घर की दहलीज पे दीपदान करें, यानी घर की चौखट पे, छत पे दीपदान करें, शिव मंदिर में दीपदान करें, पीपल के पेड़ के नीचे, शनि के पौधे के नीचे, शिव मंदिर में, इन सब जगहों पे आप दीपदान करें तो आपको अमोघ फल की प्राप्ति होगी। और इस दीपदान से अधिक मास के आखिरी के शेष पाँच दिनों में लगातार इन इस तरह से दीपदान करेंगे तो आपके जीवन की सारी दुख दरिद्रता, घोर से घोर दुख दरिद्रता का अंत हो जाता है।
यकीन मानिए, इस तरह से आप दीपदान करिएगा तो आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ रहेंगी। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी के साथ आपके घर में विराजमान रहेंगे। शिव परिवार की कृपा प्राप्त होगी। इस तरह से आप दीपदान करें। लगातार अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों में आप इस तरह से दीपदान करें, क्योंकि अंतिम पाँच दिन बहुत ही चमत्कारिक लाभ दिलाता है। आप भगवान विष्णु को, ठाकुर जी को, लड्डू गोपाल की तुलसी दल से सेवा करें, विष्णु सहस्त्र नाम का जाप करें, विष्णु चालीसा पढ़ें। आप जिस तरह से चाहें आप भगवान को प्रसन्न करें। ये बहुत ही अचूक मौका होता है। ये मौका हर तीन साल के बाद ही आपको मिलेगा, इसलिए इस मौके को हाथ से जाने न दें। दीपदान अवश्य करें और अगर आप तीर्थ स्थल पे गए हैं तो वहाँ भी दीपदान करें। तीर्थ स्थल पे नहीं गए हैं तो इस तरह से आप घर में रह के दीपदान कर सकते हैं। मंदिर में दीपक जलाएं, कुआं, तालाब, बावड़ी, जहाँ जल की व्यवस्था हो वहाँ दीपदान करें। शिव मंदिर में दीपदान करें, पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाएं। ये सब सायंकाल के दीपदान के बारे में मैं बात कर रही हूँ। तुलसी के पौधे में ग्यारह इक्कीस दीपक जलाएं। घर की दहलीज चौखट पे दीपदान करें। घर की छत पे आप दीपक जलाएं। ये बहुत ही पुण्य फलदायी माना जाता है। शनि देव के पौधे में यदि आपके घर शनि देव का पौधा लगा हो तो आप वहाँ भी दीपदान करें। इससे शनि दोष अगर है तो वो दूर हो जाता है और भगवान शनि देव की असीम कृपा प्राप्त होती है। तो इस तरह से आप देखिए दीपदान अवश्य करें। अधिक मास के अंतिम के पाँच दिनों में लगातार पाँच दिनों तक आप इस तरह से दीपदान करेंगे तो निश्चित ही आपके जीवन की सारी दुख दरिद्रता का अंत हो जाएगा और आपके जीवन में सुख समृद्धि और सौभाग्य खुद चलकर आपके घर पे आएगी और माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु के साथ आपके घर में विराजमान रहेंगी। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये दीपदान कैसे करना है, कहाँ कहाँ करना है, ये आपको समझ में आ गया होगा। तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।